हेलो फ्रेंड्स, मैं FARHEEN KHAN, welcome to our YouTube channel knowledge 247। Friends, कल हमने कंप्यूटर के MCQs की बात की थी, उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम क्वेश्चंस की, इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस की बात करेंगे। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है। ऑप्शन देखिए, laser printer, jet printer, thermal printer या डेजी व्हील प्रिंटर। सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है, तो इसका जो आंसर है वह है option number first, laser printer. Laser printer जो है वो सर्वाधिक तेज़ गति का जो है प्रिंटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्शन देखिए, गणना, मापन, विद्युत या फिर लॉजिकल। तो जो डिजिटल कंप्यूटर होता है वो गणना जो है उसके सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है वो इसका करेक्ट आंसर है, गणना। डिजिटल कंप्यूटर जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर भाषा फोरट्रेन किस क्षेत्र में उपयोगी है? जो कंप्यूटर की जो भाषा है फोरट्रेन वो किस क्षेत्र में उपयोगी है? देखिए, व्यवसाय, रेखाचित्र, विज्ञान या फिर वाणिज्य। तो जो कंप्यूटर की जो भाषा है फोरट्रेन वो जो है विज्ञान क्षेत्र में उपयोगी है। किस क्षेत्र में? विज्ञान के क्षेत्र में वह उपयोगी है। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? तो अभी भी हमने क्वेश्चन में पढ़ा था कौन सी भाषा है जो विज्ञान क्षेत्र में उपयोगी है। ऑप्शन देखिए इसमें बेसिक, कोबोल, फोरट्रेन या फिर पास्कल। तो जो वैज्ञानिक क्षेत्र में उपयोगी होती है वो है फोरट्रेन। अभी भी हमने ये इससे पहले क्वेश्चन पढ़ा था कि फोरट्रेन जो है वो वैज्ञानिक क्षेत्र में उपयोगी भाषा है। अगला क्वेश्चन देखिए, कोबोल भाषा किस के लिए उपयोगी है? जो कोबोल भाषा है वो किसके लिए उपयोगी है? ऑप्शन देखिए, व्यावसायिक कार्य, ग्राफिक कार्य, वैज्ञानिक कार्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो फ्रेंड्स फोरट्रेन जो होती है वो वैज्ञानिक क्षेत्र के लिए उपयोगी होती है और जो कोबोल भाषा होती है वो व्यावसायिक कार्यों के लिए उपयोगी होती है। तो ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है वो इसका करेक्ट है, व्यावसायिक कार्यों के लिए यह जो है भाषा उपयोगी होती है। अगला देखिए, पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में क्या था? ऑप्शन देखिए, ट्रांजिस्टर, वॉल्व, कोड स्मृति या अर्धचालक स्मृति। जो पहला इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर था उसमें क्या था? तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है ये एसएससी 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। एसएससी 2011 में ये क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन क्या है कि पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में क्या था? तो उसमें जो है वॉल्व था। ऑप्शन नंबर जो सेकंड है वो इसका करेक्ट है, पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर में वॉल्व होता है।
देखिए, अगला देखिए, अनुपम क्या है? एक शोध संस्थान, एक सुपर कंप्यूटर, नवनिर्मित प्रक्षेपास्त्र या फिर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर। ये जो क्वेश्चन था ये एसएससी और सीपीओ में आया था, ये वाला क्वेश्चन ये एसएससी में आ चुका है, सीपीओ में आ चुका है ये क्वेश्चन। तो ये क्या है, अनुपम क्या है? एक शोध संस्थान है या एक सुपर कंप्यूटर है? तो जो अनुपम है वो है एक सुपर कंप्यूटर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी मैं करा रही हूँ ये सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कंप्यूटर के, और ये जो है किसी न किसी एग्जाम में ये पूछे गए हैं। तो अनुपम क्या है? एक सुपर कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? जो सबसे छोटी इकाई होती है, बाइट, बिट, रिकॉर्ड या फिर फाइल। फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है ये आई ए एस 1987 और यू पी पी सी एस 2013 में जो है ये क्वेश्चन पूछा गया था कि कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई जो है वो क्या है। तो जो बिट होती है वो सबसे छोटी इकाई होती है। जो एक जो एक बाइट जो होता है वो आठ बिट के बराबर होता है, यानी कि एट बिट जो होता है, एक बिट बराबर किसके होता है? एट बिट जो है वो बराबर होता है एक बाइट के, ठीक है। तो सबसे छोटी जो इकाई है वो क्या होगी? वो होगी बिट। तो ये आपको याद रखना है। ये जो क्वेश्चन था ये आई ए एस में पूछा गया था, 1987 में पूछा गया था ये क्वेश्चन। तो इम्पॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये क्वेश्चन। अगला देखिए, माइकल एंजेलो वायरस है कैंसर का उत्तरदायी वायरस, कैंसर से बचाव करने वाला वायरस, चूहों में फैलने वाला वायरस या फिर एक कंप्यूटर वायरस। तो जो माइकल एंजेलो है ये क्या है? तो ये जो है ये एक कंप्यूटर वायरस होता है। माइकल एंजेलो क्या है? एक कंप्यूटर वायरस। ये है, ये क्वेश्चन जो है एम बी ए में पूछा गया था। अगला देखिए, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर है सिद्धार्थ, परम, मेघा या, या फिर साइबर। तो जो भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर है वो क्या है? सिद्धार्थ है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? CDAC, IIT Kanpur, B BARC या फिर आईआईटी दिल्ली। तो जो भारत में विकसित सुपर परम सुपर कंप्यूटर था उसका जो विकास था वो सीडैक ने किया था। ये आपको याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? ये क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी 2014 में पूछा गया था। ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? Bill Gates, Timothy Bill, Lincoln Goldsberg या फिर रे टॉमलिंसन। तो जो रे टॉमलिंसन है उनको ईमेल का जन्मदाता कहा जाता था, कहा जाता है और आरआरबी एनटीपीसी में ये क्वेश्चन पूछा गया था।
R R B N T P C दो हज़ार चौदह में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि ईमेल के जन्मदाता किसे माना जाता है, तो रे टॉमलिंसन। ये जो है ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, रैम का पूर्ण रूप क्या है? ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, ये I B P S clerk में पूछा गया था 2011 में कि रैम का फुल फॉर्म क्या है। Random access memory, read ready application module, read access memory या फिर रिमोट एक्सेस मशीन। तो जो रैम है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। और रोम की क्या होती है? रीड ओनली मेमोरी। ये दोनों ही फुल फॉर्म याद रखनी है, रैंडम की रैंडम एक्सेस मेमोरी, रैम की। इंटरनेट में क्षेत्र में डब्ल्यू डब्ल्यू का सही रूप क्या है? डब्ल्यू डब्ल्यू की फुल फॉर्म क्या है? World wide wrestling, world wide web, world wide world star या वर्ल्ड विदाउट रेसलिंग। तो ये जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। डब्ल्यू डब्ल्यू जो है, डब्ल्यू डब्ल्यू की फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? World wide web. तो ये जो है आपको याद रख लेनी है। डब्ल्यू डब्ल्यू की फुल फॉर्म क्या है? World wide web. अगला देखिए, एप्पल क्या है? एक फल, चौथी पीढ़ी का एक कंप्यूटर, कंप्यूटर नेटवर्क या कंप्यूटर भाषा। तो एप्पल जो है वो क्या है? क्या है एप्पल? ये जो क्वेश्चन आया था M P P M P P S C M P P S C nineteen ninety three में ये क्वेश्चन आ चुका है कि एप्पल क्या है। तो एप्पल जो है एक चौथी पीढ़ी का एक कंप्यूटर है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एप्पल क्या है? एक चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो जितने भी क्वेश्चन थे ये सारे ही इंपॉर्टेंट थे, पूछे जा चुके हैं ये किसी न किसी एग्ज़ाम में, तो आप अच्छे से इनको याद कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट्स में बताइए कि आपको ये क्वेश्चंस कैसे लगे। Thank you.